बात BHIM App की, जिसने देश में डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने में अहम भूमिका निभाई। BHIM App की शुरुआत से लेकर अब तक उसमें क्या-क्या नए बदलाव हुए, इस पर देखिए हमारे संवाददाता तापस भट्टाचार्य की ये खास रिपोर्ट।
कैश ट्रांजैक्शन से लेकर कैशलेस ट्रांजैक्शन की तरफ तेजी से बढ़ रहा है देश। रेहड़ी पटरी से लेकर मॉल के बड़े शोरूम तक डिजिटल लेन देन ने भारतीयों के भुगतान करने के तरीके को बदल दिया है। इसमें BHIM App ने अहम भूमिका निभाई है। BHIM App ने शुरुआत से लेकर अब तक कई अहम पड़ाव पार किए हैं, जिसने डिजिटल लेन देन के परिदृश्य को बदल दिया है।
BHIM यानी भारत इंटरफेस मनी, भारत की डिजिटल भुगतान क्रांति का अग्रदूत, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 दिसंबर 2016 को digital India के तहत डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया था। ये तेजी से भारत में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस की पहचान बन गया। परंपरागत रूप से देश में नकदी में ही लेन देन होता रहा है। ऐसे में BHIM सरकार की नकदी रहित अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण के अनुरूप एक प्रकाश स्तंभ के रूप में उभरा। अन्य डिजिटल वॉलेट के विपरीत BHIM सीधे आपके बैंक खाते से जुड़ता है, जिससे तीसरे पक्ष के वॉलेट की जरूरत नहीं होती। 100 से अधिक बैंकों द्वारा स्वीकृत BHIM ने डिजिटल लेन देन के परिदृश्य को बदल दिया है।
BHIM यूपीआई को लाया गया था ताकि रुपए के लेन देन को कैसे हम लोग कॉन्टैक्टलेस और कैशलेस बना सकें, परंतु वो वहीं नहीं रुका। उसने एक ओपन सोर्स इंफ्रास्ट्रक्चर दिया जिससे कि फिनटेक्स नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को उसके ऊपर बना सकें। और फिनटेक्स ने भी इस अपॉर्चुनिटी को दोनों हाथों से पकड़ा और यही कारण है कि आज हम नए नए सर्विसेज देख रहे हैं, जैसे कि FASTag payments, insurance payments, bill का पेमेंट हो गया। ये सब नए फीचर्स लाए गए हैं BHIM यूपीआई पे, जिससे कि लोगों का सहूलियत मिल रही है।
सबसे जो अट्रैक्टिव चीज़ है वो ये है कि इंडिया के जो छोटे शहर हैं, जिनको हम टीयर 2, टीयर 3 सिटीज़ बोलते हैं, जहाँ पे मेजर गैप्स होते हैं इन पेनिट्रेशन ऑफ सर्विसेज, वहाँ पर यूपीआई का एक्सेप्टेंस ज़्यादा है। जितने भी रिटेल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, रिसेंट डेटा के हिसाब से 65% से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस यूपीआई पे हो रहे हैं। एंड इससे जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि भारत में जो एक क्रेडिट गैप है एमएसएमईज के लिए, वो इसको सॉल्व किया जा सकता है।
BHIM यूपीआई ने जिस तरह से बिजनेसेस को पॉजिटिवली इम्पैक्ट किया है, शायद ही किसी और इनोवेशन ने उतना इम्पैक्ट किया होगा। अगर आप, अ, किसी भी बिजनेस में आप काम कर रहे हैं, एक बहुत ज़रूरी काम होता है कि आप अपने पैसे कलेक्ट कर पाएं। BHIM यूपीआई ने वो फ्लेक्सिबिलिटी दी है कि आपका जो कॉस्ट ऑफ कलेक्शन है काफ़ी हद तक रिड्यूस कर दिया है। इससे हर बिजनेस को फायदा हुआ है।
2019 में BHIM App के नए वर्जन भीम 2.0 को लॉन्च किया गया, जिसमें कई खासियतें जोड़ी गईं। डोनेशन गेटवे, बढ़ी हुई लेन देन सीमा और कई बैंक खातों को लिंक करने की क्षमता जैसी सुविधाओं के साथ BHIM App को और उपयोगी और प्रभावी बनाया गया। भाषाओं की बात करें तो भीम 2.0 में मौजूदा 13 भाषाओं के अलावा कोंकणी, भोजपुरी और हरियाणवी को जोड़कर इसे और भी अधिक सुलभ बना दिया गया है। सिंगापुर में सफल पायलट डेमो के बाद भीम के जरिए दूसरे देशों में डिजिटल पेमेंट के विस्तार को बल मिला। 2021 में भीम ने रॉयल मॉनेटरी अथॉरिटी के साथ मिलकर भूटान में इतिहास रच दिया। भूटान यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस मानकों को अपनाने वाला पहला देश बन गया।
BHIM App ने जहां देश में डिजिटल लेन देन में क्रांति लाने का काम किया है, वहीं कई देशों में शुरू होने के साथ ये वित्तीय समावेशन को बढ़ावा दे रहा है। ये भारत और दुनिया में लेन देन के तरीके को बदल रहा है। सुरक्षित, विश्वसनीय और नवाचार में सबसे आगे BHIM App भुगतान के भविष्य को आकार दे रहा है। कैमरा पर्सन नवीन के साथ मैं तापस भट्टाचार्य, दूरदर्शन समाचार, दिल्ली।